दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, कोरबा औद्योगिक क्षेत्र। छत्तीसगढ़ में स्थित यह औद्योगिक क्षेत्र मूलतः स्थानीय खनिजों पर आधारित है। तृतीय पंचवर्षीय योजना काल में भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना रूस के तकनीकी सहयोग से की गई। यह संयंत्र कोलकाता मुंबई मार्ग पर छत्तीसगढ़ के दुर्ग ज़िले के भिलाई नगर में स्थित है। इस संयंत्र के लिए लौह अयस्क संतानवे किलोमीटर दक्षिण में स्थित दल्ली राजहरा पहाड़ियों से आता है। कोयला कोरबा एवं झारखंड की झरिया खानों से आता है। अन्य खनिज समीप ही पाए जाते हैं। इन उद्योगों से संबद्ध कई इकाइयाँ भिलाई इस्पात संयंत्र को कल पुर्जे तथा उपकरण की आपूर्ति करने लगी हैं। भिलाई संयंत्र से कच्चे माल की सुविधा के कारण इस भाग में इस्पात की रोलिंग मिल्स तथा रायपुर में रेल वैगन सुधारने का कारखाना है। कृषि आधारित राइस चावल मिल का भी विकास हुआ है। इनके अलावा इलेक्ट्रिकल्स, रसायन उद्योग, इंजीनियरिंग उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे आधुनिक उद्योग भी काफ़ी विकसित हो रहे हैं। Bharat aluminium company limited Balco की आधारशिला 27 नवंबर 1965 को रखी गई थी, जिसमें उत्पादन 7 मई 1975 से आरंभ हुआ। कोरबा के अतिरिक्त सरगुजा के मैनपाट, अमरकंटक व आसपास के अन्य जगहों पर बॉक्साइट की प्रचुर मात्रा उपलब्ध है। बॉक्साइट के नए स्रोतों के रूप में बालको की सरगुजा ज़िले के मैनपाट खदान से तथा साथ ही फुटका पहाड़ स्थित बालको की निजी खानों से बॉक्साइट प्राप्त किया जा रहा है। कोरबा में आज 671 औद्योगिक उपक्रम यूनिट, मध्यम और बड़ी यूनिटें स्थापित हैं। कोरबा के बीचों बीच से गुजरने वाली हसदो नदी कारखाना को पानी की आवश्यकता की पूर्ति करेगी। आज इस भंडार में 6000 कर्मचारी कार्यरत हैं। हम जानते हैं कि यहाँ बॉक्साइट के अतिरिक्त कोयला का विशाल भंडार है। कोयले का विशाल भंडार होने से यहाँ थर्मल पावर की स्थापना हुई है, जिससे इस संयंत्र को व राज्य को बिजली की आपूर्ति होती है। इस तरह यह राज्य के केंद्र के रूप में उभरा है। इसके साथ ही यहाँ सीमेंट, कागज़ तथा लुगदी, इलेक्ट्रिकल्स तथा इलेक्ट्रॉनिक्स, रसायन तथा कोसा टसर हथकरघा उद्योग का विकास हुआ है। रायगढ़ के जिंदल ग्रुप का लौह इस्पात का कारखाना कार्यरत है। इस क्षेत्र में मुख्य औद्योगिक केंद्र भिलाई, दुर्ग, रायपुर, कुम्हारी, जामुल, मांडर, महासमुंद, उरला, धरसीवा, बिलासपुर, कोरबा, चांपा, अकलतरा, रायगढ़, गोपालपुर, सिरगिट्टी हैं।
2007 में सरकार ने देश में औद्योगिक विकास, आय में बढ़ोतरी, रोज़गार के प्रोत्साहन तथा औद्योगिक आर्थिक गलियारों के विकास के लिए नीतिगत पहल की है। दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारे, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के रूप में आठ निवेश क्षेत्रों की घोषणा की गई है। इनकी विस्तृत जानकारी निम्नलिखित है। अहमदाबाद, धौलेरा निवेश क्षेत्र, गुजरात। दूसरा, शेंद्रा, बितकनी औद्योगिक पार्क सिटी, औरंगाबाद के निकट महाराष्ट्र। तीसरा, मनेसर, बावल निवेश क्षेत्र, हरियाणा। चौथा, खुशखेड़ा, भिवाड़ी, नीमराणा निवेश क्षेत्र, राजस्थान। पांचवा, पीथमपुर, धार, महू निवेश क्षेत्र, मध्य प्रदेश। छठवां, दादरी, नोएडा, गाजियाबाद निवेश क्षेत्र, महाराष्ट्र। सातवां, जोधपुर, पाली, मारवाड़ क्षेत्र, राजस्थान। इसके अलावा चेन्नई, बंगलुरु औद्योगिक गलियारा, बंगलुरु मुंबई आर्थिक गलियारा, अमृतसर कोलकाता औद्योगिक गलियारा, पूर्वी तटीय औद्योगिक गलियारा है। औद्योगिकरण के प्रभाव। औद्योगिकरण के कई फायदे हैं। पहला, उद्योगों के विकास से बड़े पैमाने पर सामान का उत्पादन होने से काफ़ी सस्ती दरों पर उपभोक्ताओं के लिए सामान उपलब्ध होता है। औद्योगिकरण से लोगों के जीवन स्तर में काफ़ी वृद्धि होती है। उपभोक्ता वस्तुओं के कई विकल्प उपलब्ध हैं। ग्राहकों को विकल्पों की व्यापक विविधता मिलती है। औद्योगिकरण नए रोज़गार के अवसर पैदा करता है। औद्योगिकरण में आयात और निर्यात के लिए परिवहन का नए तरीके से विकास होता है। संसाधनों का उपयोग किया जाता है। विदेशी मुद्रा की कमाई होती है। औद्योगिकरण से केवल लाभ ही नहीं होता, बल्कि कई तरह से पर्यावरणीय समस्याएँ पैदा होती हैं। उद्योग में उपयोग किए जाने वाले कच्चे माल तथा शक्ति के साधन की ज़रूरत पड़ती है। कच्चे माल के लिए प्राकृतिक संसाधनों का दोहन किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप वहाँ भूमि क्षरण तथा संसाधनों के समाप्त होने का भय बना रहता है। कारखानों के अपद्रव पदार्थ से जल, थल तथा वायु प्रदूषण की गंभीर समस्याएँ पैदा होती हैं। सभी छोटे बड़े औद्योगिक नगर इससे ग्रसित हैं। इस तरह तेज गति से होने वाला औद्योगिकरण पर्यावरणीय समस्याओं की जननी भी है। एक सीमा के बाद जब भूमि, परिवहन, मजदूर, बिजली, पानी आदि महँगे होने लगते हैं, मजदूरों की हड़ताल आदि की भी समस्याएँ होने लगती हैं, तो उद्योगों का हस्तांतरण होने लगता है। कई बार सरकार भी किसी खास नगर में उद्योग लगाने से मना कर देती है, जिससे वहाँ उद्योग नहीं लग पाते हैं।